नमस्कार दोस्तो आपने महाबारत के बारे में सुना होगा पड़ा भी होगा लेकिन महाबारत को जितने गहराई से जाने उतने ही राज और भी जादा निकल आते हैं आपने गंधारी के बारे में तो सुनाई हैं कि उनके 101 पुत्र थे लेकिन ये बात हज़र नहीं होती किसी को भी ये बात जाने में वो सुत्ता रखते हैं कि गंधारी के 101 पुत्र कैसे हो सकते हैं अगर 101 पुत्र थे तो वह सबसे बड़ा पुत्र तो 75 साल को होगा तो उसके बाद गंधारी की क्या यू रही होगी और महाभात के काल तक गंधारी कितने उमर की होगी ये सवाल हमारे हम सभी के दिमाग में घुंता रहता है तो जानेंगे आज कि गंधारी के क्या 101 पुत्र थे ये सच है या फिर एक बनावटी कहानी कहते हैं गंधारी के 101 पुत्र भी थे और एक बेटी भी थी लेकिन ये कैसे संबभ हो सकता है जानिये इस वीडियो के दोरान कि गंधारी के 101 पुत्र कैसे होगी नमबर एक, कहते हैं गंधारी के दो पुत्र, महाभारत में हमने उनके बारे में सुना भी है, एक तो दुरियोधन था और दूसरा था दुशासन, जिसके बारे में हमने महाभारत में पूरी तरह से जना भी है, जिनके बारे में चिक्र भी है, वो और पुत्र हैं जिनका जिक और दूसरा था युजूसू जिनका जिक्र भी महावास में क्या गया है लेकिन सौ पुत्र होना ये कैसे संबब हो सकता है इसके बारे में हमें अब इस वीडियो के दोलान ग्याद करेंगे इस ग्रंथ को महारसी व्यास ने लिखा था और वहें गंधारी उनकी सेवक थे गंधारी ने उनकी सेवा की थी और उस सेवा सेवे खुश होका पुनों ने वर्दान दिया था गंधारी को कि उनके सौपुत्रों गे शायद हो सकता है कि ये वर्दान के कारण ही गंधारी के नमबर तीन, गंधारी का विवाद द्रिस्ट्रास शेग हुआ था जो कि राजवन्ष में सबसे बड़े बेटे थे और कहा जाता है कि द्रिस्ट्रास बच्पन से ही अंदे थे और उनका इसी कारण उन्हें राजगदी ना मिलकर उनके भाई पांडू को उन्हें राजगदी उन्हें मिले नमबर चार, पावलपन में पीटने के कारण गंधारी के मास को जनम दिया, जिस मास के जनम होने के बाद महरसी व्यास को बुलाया गया, महरसी व्यास को गंधारी ने जब अपने इक्षा जदाई के वह एक पुत्री भी चाती हैं, इसलिए उन्हों ने उस मा मास के टुकड़ों को रखने के बाद उसे ढख दिया, तभी तुरंट कहा जाता है कि गंधारी 101 पुत्रों यानि कि 100 पुत्रों और एक बेटी की मावनी, नमबर पाच, इस जनम की अवधारना के बाद सभी लोग इसे ठीक तरह से मानते भी है, आईवी एफ यानि कि इन फ मास के टुकड़ों को जार में बंद करके अच्छी तरह से पोशन दिया, पोशन देने के बाद वह 101 पुत्रों की मावी वनी, क्याते हैं यह कुछ लोग मानते भी हैं, कुछ लोग इसे नकार भी रहे हैं, तो ये थे वह कारण जिसके कारण पता चलता है कि गंधारी के 101 प कुत्र की प्रगती हुई थी, मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना अगुरें